नमस्कार सातियां, सूपरबाद, आज है 18 जुलाई 2020 और आज के मुक्य सिक्सा समाचारों के पर हम जबी जो है नजर डालने वाले सातियां, आज के मुक्या हाईलाइटेट पॉइंट के अंदर देखें, बोर्ड पर एक सार रिजल्ड पर नई अपडेट के बारे में, पहली निवजारी है, सीनिर साइन्टिफिक ऑफिसर 2019 से समधित अप आत्रों को चैनित करने पर हाई कोट ने मांगा जवाब, दूसरी निवजारी है सातियों, एक अक्टूबर से नया सत्र 30 सितंबर तक एडमिशन होंगे, यानि 30 सितंबर तक जो है एडमिशन सुरू होने हो जाएगा, आगी बढ़ते हैं सातियों, ग्रेजुएट्स के लिए खुशकबरी, 5888 कलर्क की बढ़ती के लिए नौटिफिकेशन जारी हुआ है, ठीक है न, और यह इसमें योगित है जो इस बढ़ती का परकरिया का हिस्सा बनने के लिए उमिद्वार का किसी मानियत प कार्टिफिकेशन जारी हो चुका है, आप भी उसको समझ की जो है अपलाई जरू कीजेगा, आगे की निवजारिया सातियों, एम्स में 147 प्रोफेसरों की बढ़ती, अखिल बारतिया अधुर विजान संस्तान एम्स कल्यानी ने असिस्टेंड प्रोफेसर, एसोसेट प्र प्रोफेसर, एडिशनल प्रोफेसर और प्रोफेसर के पदों पर बरती के लिए आवेदन आमंत्रित किये हैं, इस परती अभियन के तहत 147 फैकल्टी पदों को बराज जाएगा, आगे बरते हैं सातियों और आगे की निवज को ले लेते हैं, आगे की निवजारिया खिवाओं के लिए नौकरी का सुनहरा मौका, एससी जीडी परिक्सा में आवेदन शुरू, 25,000 से अधिक पदों के लिए नौटिपिकेशन जारी, 60 दिनों के स्पेसल कोर्स से होगा आपका चेहन 148 गंटे की लाइव क्लास ही दोगी, 180 आपके PDF नोट्स होंगे, ठीक है न और 20 प्लस गंटे के लाइव मौक टेस्ट होंगे, और लाइव क्लास में डाउट पूछने की सुविधा रहेगी, सभी क्लास के recorded backup मिलेंगे आपको, और revision work practice for wishes दियान, और राजदानी के अनुबववी टीचस दोरा आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है न तो है, SSGD के लि लेते हैं, प्रिंका गांधी से मिलने गए, कंप्रिंका गांधी से कोंसे, कॉंग्रेश योने की मारपीट, यवाओं ने ट्वीटर पर छेड़ा अभ्यान भाजपा बुली माखी, माफी मांगे, कॉंग्रेश, यानि जब आपको पता हो तो आपके जो 17 तारीकों साम को, सा प्रियरी करने वाले जो बेरुजगार थे, तो उनको पहले तो बिटाए गए था कि आपकी मिटिंग की जाएगी इनके साथ, आपकी मुलाकात करवा देंगे हैं, लेकिन अचानक से उनके उपर दावा बोल दिया गया और उनमें कई विद्यारती, अधिक साधिक विद्या और बहुती संक्या में इसके उपर कमेंट हुए थे, इस वज़े से क्या यह एक ट्रेंड में आ चुका था और सभी जगा इसके बारे में चर्चा होने लग गई थी, ठीक है ना, प्रदसन कर रहे हैं युवाँ पर हमले के विरोध में SFI ने किया प्रदसन, Student Federation of India ने कल जो लगी हैं तो उनका जवाब हम इनसे जरूर लेंगे सातियों, इसे के साथ ही एक कल रात को नियूज जारी की गी थी, गोईन सिंग डोटास ने अपने ओपीसिल ट्वीटर जो ट्वीटर एकउंट है, वहाँ पर अपने ट्वीट किया था, ठीक है ना, नियमित कम्पिटर बरती की मांग का मामला पिरिंग का गांधी की विरोध का ट्वीटर पर ट्रेंड तो सरकार ने दिया वारता का परस्ताव, सरकार में नियमित कम्पिट बरती की मांग को लेकर यूपी में पिरिंग का गांधी से मिलने पहुचे, अपियरतियों के साथ कथित मार पीट के ब अंग्रेश पर्देश अध्यक्स गोविन सिंग डोटासरा ने सुकुरुआ राट ट्वीट करके कहा कि राजस्थान में कम्पिट शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने पहली बार कम्पिट रनदेशक पदवर बरती की जारी हैं, बेरोजगारों को रोजगार दे लेकिन फिर भी इनके उपर बरुसा नहीं किया जा सकता है साथियों, इन्होंने कहा कि वारता करेंगे और वो करेंगे, लेकिन अगर आपका मनोभाव हैं कि बरती को निकाल देना है, तो फिर आप अपने ट्वीट के थूरी ये क्यों नहीं बोलते हैं, कि आपकी बरती नि आपको नियमित के लिए जब तक बुलावा ना आए, तब तक अपना अंदोलन जरी रखेगा साथियों, और आपका जो अंदोलन है, उसके लिए तहे दिल से सुक्रिया साथियों, सेलिट हैं आप सभी के, बहुत ही सांदार आपका अंदोलन चल रहा है, उपोगता बंडा C.I.A.T. के अंदर ये बरती आई है, सीनियर अकादमी कंसल्टेंट, टेक्निकल टीम लीड, मॉबाल अप लीड, डेवलापर, डाटाबेस एड्मिनिस्टर, कंसल्टेंट, अनुवादेक इत्यादी के अंदर 30 पदो पर वेकेंस आई है, और 40-45 तक इसके लास्ट आयू र और 35-40 पर तक आपके अधिक्त मायू रखी गई है, इसके लिए आपका इस्टाइप एंडर का गया है, 25,000 रुपे से 42,000 रुपे तक तता अन्यवत्ते भी इसके अंदर सामिल के गए है, आगी देखिए, सीनियर अकाउंट अफिसर बनने का आउसर है, आपका राष्टिय शेक्षिक अनुसंदा नहों पर सिक्षन परिसद NCERT के अंदर है, पदगावीवरन सीनियर कंसल्टेंट, कंसल्टेंट जीनियर प्रोजिक्ट फेलो, सीनियर अकाउंट अफिसर कंसल्टेंट और बदो खिसंग के इसमें 8 है, कारी के अउद 31 मार्च 2022 तक रखी गई है, आ आगे देखे, SSEGD, कॉंस्टेबल बर्ती का नोटिपिकिसन जारी 25,000 से जादा वेकेंसी है, इसके अंदर आई है, बहुती बड़ी मात्रा में वेकेंसी ने कलिए, अगर जिनको भी अप्ले करना है तो जरूर अप्ले कीजिगा, आगे के लिए आपकी ग्रिजुएट्स क पदो पर नियुक्ति की जाएगी, ठीक है न, इसके लिए आपके जो है नाबाड में, असिस्टेंट मेनेजर और मेनेजर के पदो पर आवेदन करने के लिए, अमीदवाराओं को किसी भी मानेत प्राप्त, उनिवर्सिटी से कम से कम 60 फीस दियंकों के साथ ग्रेजुएट पर नियुक्ति के लिए योग्यमिदवारा से आवेदन आमतरित के हैं, इस बरती परक्रिया के तहत कुल 67 यानि 67 पदों को भरा जाएगा, इन पदों के लिए आवेदन आवेदन परक्रिया 13 जुलाई से सुरू हो चुकी है, ठीक है न, सतह जुलाई तक आपके अंतिम्ति कर लिए है, बरतियां भी थी बहुत सारी और कमड़ सक्सक्र बरती की स्पेसले जो हमारे साथ कैंडिडेट जुड़े है, उनको बता दू कि अब आपका जो मामला है, वो वापस जो है पोजिटिव वेग के अंदर आ चुका है, जिस परकार से आंदोलन चल रहा है, उसी आ आपकी आपकी जीत अब पकी होगी साथ ही हो, बस अपने आंदोलन को इसी परकार उग्र आंदोलन बनाते रहिए, ठीक है ना, जब तक आपकी मांगे नहीं मानी जाती है, इसके साथ मैं संपत लेड़ आप से भी सल्विदा लेता हूं, धन्यवाद